bundi की तालेड़ा तहसील में एक शराबी और रिश्वतखोर बाबू की तस्वीर A1 TV के कैमरे में कैद हुई है, जिसमें शराबी बाबू दिन दहाड़े अपने कार्यालय में शराब पी रहा है, वो भी उस समय जब ऑफिस का समय होता है। दरअसल एक पीड़ित सुरेंद्र कुमार तहसील में जमीन की नकल लेने के लिए पहुंचा, जिसका कहना है कि बल्लोप में उसका किसी व्यक्ति से जमीन का सौदा हुआ था, जिसमें पीड़ित ने करीब 10 लाख रुपए उस व्यक्ति को भी दे दिए थे। ऐसे में जब पीड़ित जमीन की रजिस्ट्री कराने गया तो अन्य पक्ष ने जमीन की रजिस्ट्री कराने पर ऐतराज जाहिर किया और कोर्ट से स्टे ले लिया। साथ ही एसडीओ ने मामले की सुनवाई के लिए 25 तारीख दी, लेकिन इसके पहले ही एसडीओ ने दूसरी पार्टी के पक्ष में फैसला सुना दिया और जब पूरे मामले की नकल लेने के लिए वो तहसील कार्यालय पहुंचा तो वहां मौजूद बाबू बृजराज सिंह ने नकल देने की एवज में चार हजार रुपए की रिश्वत मांगी। मौके पर पीड़ित ने पांच सौ रुपए तो उसे दे दिए, जिसको रिश्वतखोर बाबू ने पास ही खड़े एक लड़के को उठाने के लिए कहा और कुछ देर बाद जब A1 TV संवाददाता योगेंद्र महावर वहां पर पहुंचे तो बाबू शराब पीता नजर आया। ये पूरी तस्वीर कैमरे में कैद हो गई, जिसमें बाबू ने टेबल के नीचे शराब का भरा ग्लास देखा, साथ ही डस्टबिन में शराब की बोतल भी मिली, जिसको शराबी बाबू ने अपनी जेब में रख लिया। सवाल ये उठता है कि ऐसे में भ्रष्टाचार अधिक, भ्रष्टाचारी अधिकारियों पर आखिर का कार्रवाई कब होगी? शराबी बाबू के कारनामे की सूचना कुछ ही पल में पूरे तहसील में आग की तरह फैल गई, जिसके बाद शराबी बाबू हमारे संवाददाता के सामने हाथ जोड़ता हुआ दिखाई दिया।